नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है Shivay Astrologer में। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करते हैं एक कुंडली के फलादेश के ऊपर। जब भी आप फलादेश करते हो तो आपको बहुत सारी परेशानियां भी आती है कि हम कैसे फलादेश को प्रारंभ करें, कैसे किसी भी चीज़ का आकलन निकालें। देखिए, मैं कोई बहुत बड़ा एक्सपर्ट नहीं हूं, लेकिन फिर भी अपने एक्सपीरियंस के आधार पे और अपने जो सीखा है उसके आधार पे मैं आपसे अपना जो एक्सपीरियंस है वो शेयर करता हूँ। तो कुछ गलतियां भी हो सकती है, लेकिन हम कोशिश कर रहे हैं तो कोशिश जो है वो महत्वपूर्ण होती है। तो आप भी अपनी जन्म कुंडली पे अपने मित्रों की, अपने परिवार के लोगों की और जो भी आपके पास जन्म कुंडलियां हैं उन पे कोशिश करते रहिए। तो हम इस जन्म कुंडली में लगन को देखेंगे और नवमांश चार्ट को देखेंगे, साथ में हम दशमांश को भी देख सकते हैं। तो आप जो है वो इन तीनों योग कुंडलियों को देखें, क्योंकि लगन क्या है कि ये हमारे जीवन का सार है। अब इसमें सूक्ष्मता पे जाना पड़ता है, सूक्ष्मता से जाए हुए हमें कुछ भी ग्रहों का परिणाम नहीं मिलता है, तो उसके लिए हमें नवमांश पे जाना पड़ता है। फिर कर्म बहुत महत्वपूर्ण है, तो कर्म के लिए हमें जो है वो दशमांश कुंडली पे भी जाना पड़ता है। और हमें नक्षत्रों का बहुत ही महत्वपूर्ण प्रयोग करना चाहिए। नक्षत्र स्वामी को आप प्रयोग में ला सकते हैं, साथ में सर्वाष्टक वर्ग का भी आप प्रयोग कर सकते हैं। तो ये जो जन्म कुंडली है ये कुंभ लगन की जन्म कुंडली है। अब कुंभ लगन की जन्म कुंडली के अंदर क्या क्या योग बने हैं इस जातक के लिए, प्रत्येक व्यक्ति की जन्म कुंडली अलग होती है, तो उसी प्रकार के फलादेश भी होते हैं। तो यानी कि हम इस जन्म कुंडली में क्या आकलन कर रहे हैं वो आप धीरे धीरे सीखोगे। हम इसमें फलादेश करने की कोशिश कर रहे हैं और करियर से संबंधित फलादेश कर रहे हैं। करियर का मतलब है कि ये व्यक्ति किस काम काज में होगा। तो देखिए, लग्न कुंडली के अंदर अगर आप लग्न को देखो तो कुंभ लगन का पत्रिका है और कुंभ लगन के जो मालिक हैं वो है शनि। शनि मंगल की राशि में चले गए। शनि जो है वो कर्म प्रधान है। दसवें घर के अंदर कालपुरुष की जन्म कुंडली में दसवें घर के ही मालिक होते हैं और शत्रु की राशि में है, लेकिन शनि और मंगल का यहाँ पे राशि परिवर्तन है। तो हम कहेंगे कि शनि यहाँ पे जो बैठा है वो कुल मिला के योग कारकता में है। शनि की जो युति है वो बुध के साथ है। बुध इस जन्म कुंडली का पंचमेश है, बहुत ही महत्वपूर्ण हो गया। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि हमारा जो कर्म है वो जुड़ गया है पंचम घर से, क्योंकि बुध एक बहुत ही बुद्धिमानी ग्रह है, पंचम घर का मालिक है। तो पंचम घर किन किन चीजों को दिखाता है? पंचम घर कला से जुड़ा हुआ है, इंटेलिजेंसी, यानी कि हम ये कहेंगे कि गुणवत्ता का है। अब हमने ये देखा कि शनि जो है वो जन्म कुंडली का लग्नेश है। लग्नेश को क्यों देखते हैं? लग्नेश जो है वो हमारे नेचर को दिखाता है, हमारे व्यक्तित्व को दिखाता है, हमारे शरीर की जो चाल ढाल है उसको दिखाता है। यहाँ पे लग्नेश के साथ बुध की युति है और सूर्य की भी युति है। बुध की युति होने के कारण हम यहाँ पे कह सकते हैं कि जातक पंचम घर के गुणों को लेगा, अष्टम घर के भी गुणों को लेगा, साथ में सूर्य की भी युति है। सूर्य इस जन्म कुंडली का एक अशुभ ग्रह है जो दसम घर में विराजमान है, तो बार बार करियर के अंदर यानी कि जो हमारा कामकाज है, व्यवसाय है, वहां पे रुकावटें डालेगा।
शनि के साथ बैठा है तो शनि को यहाँ पे कमजोर करता है। और यहाँ पे सप्तमेश है तो सप्तमेश के कई गुण होते हैं। अगर हम अपने जीवन में व्यवसाय को या कामकाज के हिसाब से देखें तो सप्तमेश जो है वो भी कला से ही जुड़ता है। कई सारे लोग जो है वो इस पे हमारे मत के साथ नहीं आएंगे, लेकिन सप्तम भाव में जो है वहां पे भी एक्टिंग है, क्योंकि वो हमारे परिवार से संबंधित चलचित्रों को दिखाता है। तो परिवार के अंदर एक्टिंग तो नहीं होती है, लेकिन परिवार से संबंधित ही चलचित्रों का ही अभिनय होता है फिल्म जगत में या किसी भी नाटक में, क्योंकि वो हमारे जीवन से जुड़ी हुई चीजें हैं। तो सप्तम भाव भी इन चीजों को दिखाता है। सप्तम भाव जो है वो शत्रु भी है, सप्तम भाव जो है वो एक्सीडेंट भी है, सप्तम भाव जो है वो कारों का व्यापार भी है, अकाउंटेंट भी है। इस तरह से कई सारे गुण हैं। यहाँ का मालिक सूर्य शनि के साथ बैठा है तो इन चीजों को दिखाता है। अब महत्वपूर्ण है लग्नेश का नक्षत्र। लग्नेश का नक्षत्र कौन है, शनि किसकी नक्षत्र में है? शनि जो है वो यहाँ पे ज्येष्ठा नक्षत्र में है। ज्येष्ठा नक्षत्र का मालिक है बुध। तो यानी कि हम ये कहेंगे कि बुध इस जन्म कुंडली में शनि का मालिक हो गया है। शनि जो है वो बुध का एजेंट है। तो बुध जो है वो महत्वपूर्ण है पंचम घर का, तो जातक कला से महत्वपूर्ण तरीके से जुड़ा हुआ है। अब क्या शनि पे किसी ग्रह की दृष्टि है? तो आप देखिए, क्या हमारे मंगल की दृष्टि आ रही है? मंगल की सात और आठ नहीं आती है। गुरु की दृष्टि आ रही है, गुरु की दृष्टि यहां तक आती है तो नौ होती है। अब राहु की दृष्टि है सा, सात आठ और नौ, राहु की दृष्टि है। राहु बड़ा कलाकार होता है और जन्म कुंडली के अंदर राहु जो है वो गुरु की राशि में बैठा है। गुरु की राशि लाभ घर में आती है और गुरु जो है वो लग्न में विराजमान है। तो हम ये कह सकते हैं कि राहु जो है बड़ा कलाकार व्यक्ति होता है। इसलिए हम ये कह सकते हैं कि राहु की जो दृष्टि शनि पे आ रही है, जातक को जीवन में अपने धन को जोड़ने के लिए दसवें घर के लिए शनि को योग में लाने की आवश्यकता है। यहाँ पे बहुत ही अच्छे परिणाम बन रहे हैं। अब इसके बाद चंद्रमा की दृष्टि नहीं है और आ, बाकी ग्रहों की कोई दृष्टि नहीं है। तो हम यहाँ पे लग्नेश का जो आंकलन निकाला है अभी तक के विषय में कि शनि जो है वो कला से जुड़ रहा है, बारहवें घर से जुड़ रहा है, तो इसका मतलब है कि विदेश से भी जा सकता है, विदेशों में कार्य कर सकता है। तो शनि कला से जुड़ा है। अब ये शनि क्या महत्वपूर्ण योगदान निभाएगा हमारी जन्म कुंडली में, क्या ये मजबूत है या नहीं है? तो वृश्चिक राशि के अंदर है, वृश्चिक राशि का मंगल जो लगन में बैठा है तो महत्वपूर्ण है। और यहाँ पे हम navmansh kundali में जाके देखेंगे, ये बहुत महत्वपूर्ण है। नवमांश में जाके देखा तो शनि धनु राशि में है, जो इसकी मित्र राशि नहीं है, लेकिन यहाँ पे भाव बहुत ही महत्वपूर्ण पकड़ रखा है, लाभ घर। लाभ घर में शनि बैठ गया है। हम ये कह सकते हैं कि ये बहुत ही अच्छी जगह पे बैठ गया, हमें लाभ देगा। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं ये जो शनि लग्नेश यहाँ पे बैठा था ये यहाँ पे महत्वपूर्ण है, तो हमें इसके लाभ मिलेंगे। अब इसमें हम दशमांश में भी जाके एक बार चेक कर लेंगे।
अब ये रहा दशमांश कुंडली। दशमांश कुंडली में जो शनि है वो अष्टम घर में चला गया। एक थोड़ा सा माइनस पॉइंट जरूर आया भाई हमने जो सोचा था उसमें थोड़ी सी कमी आ गई दशमांश में जाके, लेकिन वहां पे स्वराशि का हो गया तो अचानक लाभ लाएगा। अचानक की यानी कि विपरीत राजयोग वाली थ्योरी आ गई है तो कि अगर शनि को कोई अच्छी दशा अंतर्दशा मिली तो ये जातक जो लग्नेश है वो कहीं ना कहीं विस्फोट कर देगा, ऐसा जबरदस्त रिजल्ट लाएगा कि जातक देखते रह जाएंगे। तो ये एक यहाँ पे बहुत ही महत्वपूर्ण राजयोग बनता है। शनि का नीलम रतन धारण किया जा सकता है जातक अपनी जन्म कुंडली के अनुसार, क्योंकि शनि यहाँ पे दशमांश कुंडली में स्वराशि का है, जो कभी ना कभी अचानक आपको वायरल कर देना, या कोई वीडियो या कोई एक्टिंग या कोई फिल्म ऐसी जबरदस्त चल जाए, या कोई नाटक तुम्हारा बहुत ही अच्छा चल जाए जिससे कि तुम्हें लाभ हो जाए, तो इस तरह के योग बना देता है शनि। हम वापस यहाँ पे डी नाइन चार्ट लगा लेते हैं। तो ये तो हमने सिर्फ लग्नेश का आकलन किया। इतना आकलन करना पड़ता है किसी ग्रह के बारे में जब आप कोई विषय के लिए चर्चा करते हो। फिर शनि किस पे बैठा है? दसवें घर पे बैठा है, लग्नेश है, तो दोनों ग्रहों का सर्वाष्टक वर्ग देख लो। तो हमने जो आंकड़ा लगाए हैं उसमें दिख रहा है कि इकतीस पॉइंट लगन में है तो लग्नेश मजबूत हुआ, दस दसवें घर में तीस पॉइंट है। तो हमने जितने आंकड़े लगाए हैं वो हमें खरे उतरेंगे, क्योंकि हमने यहाँ पे देखा है कि सर्वाष्टक वर्ग में पॉइंट बहुत अच्छे हैं दसवें घर में, तो हमने जो आंकड़े लगाए हैं वो हमारे व्यर्थ नहीं जाएंगे, लाभ मिलेगा। तो हम ये कह सकते हैं कि लग्नेश की इच्छा है कि जातक कला से जुड़े, एक्टिंग करे या फिल्म मेकिंग करे या डायरेक्शन करे या कोई भी तरह के और कलाओं से जुड़ सकता है, गाने से संबंधित भी, क्योंकि यहाँ पे राहु की दृष्टि आ रही है। राहु जो है वाणी भाव में बैठा है, खाने के कारोबार से भी जुड़ सकता है, लेकिन खाने के कारोबार में उसे कई बार दिक्कतें आ सकती है, वो हम देखेंगे। अब हमने सिर्फ यहाँ पे लग्न देखा था, अब हम दशमेश को भी देख लेते हैं, क्योंकि बहुत महत्वपूर्ण, बिना कर्म के मालिक के कैसे आंकड़ा लगाएंगे। तो हमने दशमेश को देखा, दशमेश है मंगल, मंगल जन्म कुंडली में लगन में चला गया तो बहुत महत्वपूर्ण हो गया, लाभदायक रिजल्ट दे दिए, यानी कि हम ये कहेंगे कि महत्वपूर्ण रिजल्टों का आकलन सा लग गया है यहाँ पे। और यही मंगल जो है वो नवमांश चार्ट के अंदर मीन राशि यानी मित्र राशि और सूर्य के साथ पराक्रम योग में बैठ गया, यानी कि ये एक तरह से सूर्य और मंगल का जो है वो पराक्रम योग बन जाता है, बहुत अच्छा लाभदायक योग बन गया। दोनों के दोनों ग्रह जो हैं वो मित्र राशि में बैठ गए, यानी कि मंगल गुरु की राशि में गुरु इनका मित्र है। तो हम ये कह सकते हैं कि मंगल का यहाँ पे आना लाभदायक है। फिर आप देखिए कि मंगल जो है यहाँ पे कुंभ राशि में है और मीन राशि में चला गया तो पुष्कर नवमांश में है ये। अगर आप पुष्कर नवमांश के बारे में जानते हो तो उसका आइडिया आप लगा सकते हो कि अगर आपके ग्रह तीन, सात और ग्यारह भाव में है तो वृषभ राशि और मीन राशि में नवमांश में होना पुष्कर नवमांश का रिजल्ट देता है। तो यानी कि ये जो आपका ग्रह था मंगल बहुत ही ताकतवर बन गया, तो हम ये कह सकते हैं कि दशमेश बहुत मजबूत है। दशमेश इतना मजबूत है, लगन में बैठा है तभी लगन के पॉइंट भी अधिक है, तो हमारे को यहाँ पे लाभ मिलेंगे। ये सोच के हम यहाँ पे अपनी जो फलादेश है उसके ऊपर कंटिन्यू करेंगे। फिर हम इस मंगल को एक बार डी टेन यानी दशमांश कुंडली में भी देख लेते हैं। देखिए जरा, दशमांश कुंडली में मंगल देवता जो हैं वो तीसरे भाव में चले गए और किसकी राशि में? सूर्य की राशि में, नवमांश में सूर्य के साथ थे। आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आ गया डी नाइन, ये डी नाइन, लग्न नवमांश और दशमांश। लग्न कुंडली में हमने मंगल को बहुत मजबूत देखा। इसके बाद यहाँ पे सूर्य के साथ बहुत ही बड़ा पराक्रम योग, और मित्र राशि में, यहाँ पे भी मित्र राशि में और सूर्य के राशि में, तो सूर्य यहाँ पे साथ में था, तो बहुत ही अच्छा सपोर्ट मिला इसे। और तीसरा भाव के अंदर मंगल पराक्रमी होता है, तो जातक बहुत ही पराक्रमी होगा। यहाँ पे बहुत अच्छे परिणाम हमें मिलने को मिल रहे हैं। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि हमने जो आंकलन लगाया कि भाई कलाकार बने, तो हम यहाँ पे व्यर्थ आंकलन नहीं लगाया, इससे हमें लाभ मिल रहे हैं। अब इसके बाद हम देख लेते हैं कि भाई कला से जुड़ा हुआ है, जैसे कि हमने आंकलन लगाया है कला से जुड़ा हुआ है, तो जैसे कि हमने सोचा है कि कला से जुड़ा हुआ है तो उसमें शुक्र भी बड़ा महत्वपूर्ण है, बुध भी बड़ा महत्वपूर्ण होगा क्योंकि बुध पंचमेश है। तो बुध को आप यहाँ पे देखिए, बुध यहाँ पे जो है वो आपके बैठा है दसवें घर में, शनि के साथ है। और आपने मंगल का नक्षत्र भी देखना हो तो यहाँ पे मंगल देखिए, मंगल जो है वो शतभिषा नक्षत्र में है, जो राहु का है, राहु यहाँ पे द्वितीय भाव में बैठा है, यानी धन की स्थिति को जोड़ रहा है। तो अच्छे परिणाम आ रहे हैं, हमें सोचने पे विवश कर रहे हैं कि जातक जो है हमारी जो हमने आंकलन लगाया उसकी तरफ जाए। बुध को आप देखा है तो बुध यहाँ पे जो है पंचमेश है, शनि के साथ है, लग्नेश के साथ है, लाभदायक है। बुध कला का कारक भी है और बुध जो है वो जन्म कुंडली में अनुराधा नक्षत्र में है, यानी कि ये 10 डिग्री पे है, अट्ठावन, दस पॉइंट अट्ठावन डिग्री अनुराधा नक्षत्र है शनि देवता का। तो शनि के साथ और शनि की नक्षत्र में बहुत बड़ा राज्य, बहुत ही बड़ा आनंद आ जाएगा। इसको देखने से हम ये कह सकते हैं कि जातक को अत्यधिक लाभ होंगे। और navmansh kundli में देखने से पता चलता है कि ये तुला राशि में है। अब तुला राशि के अंदर जो ग्रह बैठा है ये दिखाता है यहाँ पे, और नवम भाव में है तो मजबूत हो रहा है। और तुला राशि है तो एक तरह से शुक्र के साथ है, तो मित्र राशि ही है। अब अगर हम दशमांश में देखेंगे तो यही बुध देवता दशमांश में अपने सबसे महत्वपूर्ण घर को पकड़ लिया, यानी कि तुला ही राशि में है और पंचम भाव में है, जो लग्नेश का पंचमेश था, जो यहाँ पे दशमांश में कर्म के क्षेत्र में पंचमेश बन गया। तो हमें बहुत ही महत्वपूर्ण परिणाम यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। तो हम कह सकते हैं कि जातक कला से जुड़ा हुआ हो सकता है, कला में लाभ कर सकता है, कला के क्षेत्र में बहुत अच्छे लाभ कमाएगा, ये हम यहाँ पे आंकलन लगा सकते हैं। इसके बाद आता है हमारा शुक्र। शुक्र स्वराशि का होके नवम घर में हो रहा है, भाग्य को उजागर कर रहा है। यहाँ पे नवमांश में देखेंगे तो शुक्र लगन में आ रहा है राहु के साथ, राहु के साथ शुक्र आ गया तो अगर वैसे तो इसके कई सारे बुरे परिणाम होते हैं, जैसे शादी के अंदर दिक्कत तकलीफ आना, जैसे नवमांश में हम देख के आइडिया लगा सकते हैं कि वैवाहिक जीवन अच्छा नहीं रहेगा।
लेकिन यहाँ पे हम देख रहे हैं कि शुक्र जो है राहु के साथ है, तो कला काम से संबंधित देख रहे हैं तो राहु कलाकार है, बहुत बड़ा कलाकार है, बहुत ही उच्चतम लेवल का कला होता है। यानी कि इस व्यक्ति के अंदर हर तरह के गुण होते हैं, हर तरह के हर तरह के कार्यों में, रोल में फिट बैठ जाता है। तो राहु के साथ होना मजबूती दिखाता है। फिर यही शुक्र जो है वो उच्च का हो जाता है, दशमांश कुंडली में उच्च का हो गया और दसवें घर में उच्च का हो गया, इससे बड़ा राजयोग क्या होगा। तो यानी कि हम ये कह सकते हैं कि जातक की कुंडली में जो कला से संबंधित हमने आंकलन निकाले बहुत ही लाभदायक है। अब आप शुक्र के नक्षत्र को देखोगे तो शुक्र किसके नक्षत्र में है? शुक्र जो है वो यहाँ पे 16 डिग्री तुला राशि के स्वाति नक्षत्र में है। स्वाति नक्षत्र का मालिक है राहु। बड़े ही राजयोग कारक फल मिल रहे हैं राहु, यानी कि शनि का नक्षत्र राहु, बुध का नक्षत्र राहु, शुक्र का नक्षत्र भी राहु, यानी कि राहु ही सबका दाता है, तो जैसे कि कलाकार बनाता है। अब जैसे कि हम इसका दशमांश देखते हैं, जब हम करियर का चुनाव ही कर रहे हैं तो दशमांश कुंडली में एक थोड़ा सा आंकलन देखते हैं छठे घर को। छठा घर क्यों महत्वपूर्ण है? छठा घर है डेली इनकम का। कलाकार होता है तो कई बार उसका समय अच्छा भी चलता है, कई बार बुरा भी चलता है। और कुछ लोग होते हैं, कुछ ऐसे कलाकार होते हैं जिनको समय के अनुकूल अच्छी अच्छी चीजें मिलती रहती है और हमेशा ही वो अच्छा कर लेते हैं। कई कलाकार होते हैं जिनका समय बहुत अच्छा चलता है, फिर बड़ा ही बुरा समय चलता है, कोई देखने वाला पूछने वाला ही नहीं होता। और कई बार देखा जाता है कि उसका समय जो है बड़ा ही बुरा ही बुरा चलता है, फिर कभी अच्छा आ जाता है। तो हमें इन सब चीज़ों में अर्निंग जो है वो महत्वपूर्ण है, यानी सिक्स्थ हाउस। यहाँ पे जो सिक्स्थ हाउस का मालिक है वो आपका चंद्रमा है। वो जन्म कुंडली के अंदर तीसरे घर में मेष राशि में चला गया। चंद्रमा एक जल कारक ग्रह है, है तो मित्र राशि में, लेकिन अग्नि तत्व राशि में है, जो काफी ज्यादा शुभ नहीं है, शुद्ध नहीं है, अच्छा नहीं है। तो हम यहाँ पे कहेंगे कि ये चंद्रमा थोड़ा सा गड़बड़ हो जाता है, फिर भी कोई बड़ी बात नहीं है। चंद्रमा को हम नवमांश में देखते हैं तो दसवें घर में आके नीच का हो जाता है, तो यानी कि कर्म में बार बार रुकावटें पैदा करेगा। यहाँ पे आके नौ दसमांश में देखते हैं तो चंद्रमा छठे घर में, जो सबसे महत्वपूर्ण है अर्निंग का भाव, यानी कि रोज जो रोजमर्रा की जो कमाई, यानी कि मान लीजिए कोई कलाकार है, उसे हर दो तीन महीने में कोई ना कोई काम मिलता रहता है और अच्छा चलता रहता है, जिससे कि उसको प्रतिदिन वो सुर्खियों में बना रहता है और हर बार काम होता रहता है। तो उस हिसाब से ये जो अर्निंग का भाव है ये पिटा हुआ है। तो जातक को अवसर मिलेंगे हर एक साल बाद, दो साल बाद, यानी कि बीच में सूखा जरूर आएगा। यानी ये ऐसी कार्यकाल रहेगा जिसमें कई बार हमारे अकाल पड़ेगा, कई बार जो है काम के लिए तरसेंगे, कई बार हमारा काम अच्छा भी चलेगा, बहुत भी अच्छा चलेगा। लेकिन यहाँ पे दिखता है कि डेली इनकम यानी कि एक जो रूटीन है उसमें गड़बड़ है। यहाँ पे चंद्रमा ने यानी कि यहाँ का जो नवमांश में नीच का हुआ और वही का वही श्रेणी जो है वो दसमांश में प्राप्त कर ली।
तो हम कहेंगे कि जातक की यहाँ पे थोड़ी सी स्थिति खराब हुई है। तो इसके लिए ये जातक को कुछ पाठ पूजा करनी चाहिए, इसमें चंद्रमा के दान करें। ग्रहों के कौन से रत्न पहन सकता है? शुक्र के रत्न पहने, राहु के रत्न पहने, क्योंकि राहु तीनों ही ग्रहों का मालिक है। राहु का रत्न पहनना भी लाभदायक है। गुरु भी लाभदायक है जन्म कुंडली में, और कई सारे ग्रह लाभदायक हैं, लेकिन महत्वपूर्ण इसमें अगर रत्न पहने तो राहु और शुक्र बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि शुक्र यहाँ पे भाग्य का मालिक है, भाग्येश बन के बैठा है, और दशांशा कुंडली में जो है वो उच्च का होके दसवें घर को पकड़ के बैठ गया, ये सबसे महत्वपूर्ण है। तो इसी के चीजों को आप देखिए, इसमें और भी बहुत सारा फलादेश होता है, लेकिन जब हम कोई टारगेट में फलादेश करते हैं तो इतना ही फलादेश को ध्यान में रखते हुए करना पड़ेगा। तो ज्योतिष में फलादेश से संबंधित हमारे इस यूट्यूब चैनल पे बहुत सारे वीडियो मिलेंगे, तो आप हमारा एक हैशटैग यूज कर सकते हैं, Shivay astrologer best, यानी कि हैशटैग Shivay astrologer best. उससे आपको बहुत सारे अच्छे अच्छे जो वीडियो है जिसमें फलादेश बहुत अच्छे तरीके से किए हुए हैं, उनका आप लाभ ले सकते हैं। तो आज का वीडियो कैसा लगा जरूर बताएं, अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।